बहुत लोगों की क्वेरी थी कि सर कॉम्बिनेशन बताइए कि कौन सा कॉम्बिनेशन जिसमें हम एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं। Jyotish बहुत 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 गहरा ज्ञान है, बहुत गहरी एक समुंदर है। जितना अंदर इसके जाते जाएंगे उतना ही आप तय नहीं मिलेगा इसका, आप अंदर घुसते जाएंगे घुसते जाएंगे घुसते जाएंगे। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ क्योंकि बहुत टाइम से बहुत लोगों की क्वेरीज है कि सर एस्ट्रोलॉजी कौन सीख सकता है। तो सर्टन combinations हैं, कुछ रीजंस हैं जिसके पीछे एस्ट्रोलॉजी सीखनी पड़ती भी है और कुछ combinations भी हैं आपके होरोस्कोप के अंदर। उनका अगर कॉम्बिनेशन का अगर आपकी कुंडली के अंदर वो चीज़ बन रही है, वो कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, तो आपके लिए एस्ट्रोलॉजी सीखना ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कहनी कि एस्ट्रोलॉजी जो होती है, आजकल बहुत जगह लोग एस्ट्रोलॉजी कर रहे हैं, बहुत अच्छी भी कर रहे हैं और बहुत बुरी भी कर रहे हैं, दोनों ही कर रहे हैं, क्योंकि सिक्के के दो पहलू होते हैं। हर प्रोफेशन में कोई इंसान अच्छा भी है, कोई बुरा भी है। सो कोई अपने मीन्स की वजह से पैसे कमा रहा है इसके अंदर, या कोई इसको बहुत डेडिकेटेडली इसको अपना पैशन समझ के कर रहा है, और कोई इसको बहुत ही ज़्यादा रिसर्च के बेस के ऊपर कर रहा है। सो सबका अपना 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 ढंग है। लेकिन ये कॉम्बिनेशन भी कुंडली के अंदर होता है कि कौन मीन्स की वजह से कर रहा है, कौन पैसे की वजह से कर रहा है और कौन सिर्फ बिना वजह पे कर रहा है। क्योंकि अगर आप सोशल मीडिया देखें तो भरा पड़ा है जिसमें उपाय मास्टर बहुत बैठे हुए हैं। तो लोग उपाय बता बता के जो है एस्ट्रोलॉजी के चैनल चला रहे हैं या कर रहे हैं, जो भी है, चलो उनकी अपनी समझ है। लेकिन मेरे हिसाब से कुछ combinations हैं जो बहुत ज़रूरी हैं होरोस्कोप के अंदर होने। अगर वो कॉम्बिनेशन आपकी कुंडली में बनते हैं तो आप एक बहुत अच्छे ज्योतिष सलाहकार बन सकते हैं। हमेशा अपने आप को प्रैक्टिशनर ही कहलवाइएगा, एक्सपर्ट मत कभी मत कहलवाइएगा, क्योंकि एक्सपर्ट कोई नहीं है। और उस ईश्वर के ऊपर, उस जो गॉड है, जो लॉर्ड है, उसके ऊपर कोई नहीं है। एंड ये जो साइंस है, ये नो डाउट ये बहुत बड़ा एक ये लाइट है, ये रोशनी है, अंधेरे में रोशनी का काम करती है और लोग इसको यूज़ भी करते हैं, मिस यूज़ भी करते हैं। तो हर तरह का इंसान यहाँ पे है। सो अगर astroopd के थ्रू अगर आप कॉम्बिनेशन समझेंगे तो मैं हमेशा एक ही बात कहूँगा कि ऑनेस्टी से कीजिएगा। आज जो कॉम्बिनेशन बताऊंगा उसमें ऑनेस्ट कॉम्बिनेशन भी है और जो लोग गलत तरीके से ज्योतिष करते हैं वो भी कॉम्बिनेशन है, कौन पैसे के लिए करता है वो भी कॉम्बिनेशन बताऊंगा। लेकिन थ्रू astroopd अगर आप आज ये वीडियो देख रहे हैं और सीखना चाहते हैं तो सिखाने के लिए बहुत सारे चैनल्स हैं जो बहुत जेन्युइनली सिखा रहे हैं। मैं भी क्लासेस जल्दी शुरू करूंगा, मेरा काम चल रहा है। सो बहुत ऑनेस्टी के लिए बहुत सारा इसमें नॉलेज लगेगा आपका, बहुत सारा नॉलेज खर्च होगा और बहुत ऑनेस्टी रखनी पड़ेगी, हीलिंग करनी पड़ेगी और फिर आप एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं, फिर आप एस्ट्रोलॉजी एक प्रैक्टिशनर अच्छे बन सकते हैं। हीलिंग जो टच है वो आपकी दिमाग में होना चाहिए कि हील करना है किसी को, क्योंकि आपके कुछ वर्ड्स, सेल्फलेस एक्ट्स जो होते हैं वो भी कई बार किसी को हील कर जाते हैं। मैं यहाँ पे कुछ बोल रहा हूँ, मैं को उपाय बता रहा हूँ, कोई ये वीडियो देख के खुश हो रहा है तो वो भी हीलिंग का काम कर रहे हैं। अगर आपको कोई उम्मीद जागती है किसी को भी देख के कि हाँ यहाँ पे रास्ता है, तो वो हीलिंग है। क्योंकि किसी के चेहरे पे स्माइल देना आज की डेट में सबसे ज़्यादा मुश्किल है, सबसे ज़्यादा मुश्किल। आपने लोगों को दुखी होते तो देखा होगा, लेकिन खुशी कोई कोई बांट सकता है। सो अगर आप एस्ट्रोलॉजी करें और आज आपका मन बने कि मुझे ज्योतिष सीखना है, तो पहली बात तो ये रखिएगा कि एक ऑनेस्टी अपने अंदर रखिएगा, हीलिंग सोच रखिएगा, और जितना आप ऑनेस्टी से इसको सीखेंगे उतना ही आपकी ईश्वर मदद करेगा इसको सीखने में। बात शुरू करता हूँ, किसको किसको एस्ट्रोलॉजी जो है सूट करती है, किसको करनी चाहिए, किसको किस हिसाब से करनी चाहिए, कौन से Planets इसमें रोल अदा करते हैं। जब आप एस्ट्रोलॉजी सीखने का मन बनाते हैं तो उस टाइम पे राइट अवे एक डिवाइन पावर आपकी हेल्प करती है। अगर आप जॉब कर रहे हैं, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, अगर आपका ध्यान एस्ट्रोलॉजी की तरफ होना शुरू हो गया है तो आप ये समझिए कि आपके काम में डिस्टर्बेंस आनी शुरू हो जाती है, क्योंकि एक डिवाइन पावर आपके साथ अटैच हो जाती है कि अब इस साइंस को सीखना है। तो इस साइंस के पीछे डिवाइन आशीर्वाद भी है, डिवाइन ब्लेसिंग्स भी हैं। समवेयर काम क्यों डिस्टर्ब होना शुरू हो जाता है? क्योंकि आपसे अब एस्ट्रोलॉजी साधना मांग रही है। साधना का बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन है आपकी ज़िंदगी में हीलिंग के साथ। साधना का, अगर आप साधना करते हैं तो उसमें से आप किसी को हील करते हैं तो वो हीलिंग डेफिनेटली अगले के लिए काम करती है। तो जब आप दिमाग में ये चीज़ आपके आ गई कि अब ज्योतिष सीखना है, तो आप समझिएगा कि आपका ध्यान हटना शुरू हो जाएगा इधर उधर से, और वो ध्यान कनेक्ट होना शुरू हो जाएगा आपका एस्ट्रोलॉजी से। आप जाके चैनल ढूंढोगे एस्ट्रोलॉजी वाले जहाँ से एस्ट्रोलॉजी सीख सके। सो एक डिवाइन पावर आपके साथ जुड़ जाती है, ब्लेसिंग्स जुड़ जाती हैं, साधना का टाइम शुरू हो जाता है, और वो जो ईश्वर होता है, वो जो ब्लेसिंग्स होती हैं, या वो डाइटी जो होता है, वो आपसे साधना मांगता है, सीख इसको, सीख इसको, साधना कर, साधना कर, साधना कर। सो उस टाइम पे आपको ज्योतिष सीखना शुरू कर देना चाहिए। कॉम्बिनेशन कौन से हैं होरोस्कोप के अंदर? There are certain combinations जो आपको एस्ट्रोलॉजी की तरफ लेके जाएंगे और बड़ी कामयाब एस्ट्रोलॉजी आप कर सकते हो। कामयाब एस्ट्रोलॉजी होती है कि अगले को प्रेडिक्शंस देनी, अच्छी प्रेडिक्शंस देनी और अच्छे उपाय देने। सबसे ज़रूरी पार्ट जो है वो है आपका एक बीइंग एन सफल astrologer, कि एक बार अगर क्लाइंट आपके पास आया वो दोबारा आपके पास आएगा ही आएगा अगर आपके ज्योतिष में सच्चाई है तो।
सबसे पहले काउंसलिंग पार्ट, मैंने बहुत बार बोला है कि जो इंसान काउंसलिंग नहीं कर सकता उसको ज्योतिष करने का हक नहीं है। काउंसलिंग इंसान को उस समंदर से, उस गहराई से निकाल के किनारे पे ले आती है, उठा के किनारे पे ले आती है, जो शायद आपके उपाय भी ना करें। Counselling part is very important. हर जगह काउंसलिंग की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन काउंसलिंग का आर्ट आपके अंदर होना चाहिए। काउंसलिंग का आर्ट बहुत ज़रूरी है। ये अगर आपके अंदर है तो आप एक बहुत सफल astrologer बन सकते हैं। combinations, सबसे पहला कॉम्बिनेशन एट्थ लॉर्ड। एट्थ क्यों? Occult science, research based science, Jyotish का घर, एट्थ हाउस। एट्थ हाउस का 10वें घर से कनेक्शन, एट्थ हाउस का कनेक्शन आपके 10th house के प्रोफेशन के घर से अगर बनता है, किसी भी तरीके से बने, लॉर्ड एक्सचेंज हो इसके अंदर, नक्षत्र एक्सचेंज हो, एक दूसरे के नक्षत्र में बैठे हों, ये Planets एक दूसरे का घर इन्होंने अगर इन्होंने किया हो, इंटरचेंज किया हो, या इसके लॉर्ड एक दूसरे को देख रहे हों, नक्षत्रास का कहीं ना कहीं इनका आपस में कॉम्बिनेशन बन रहा हो दोनों घरों का, 8th Lord and 10th Lord, तो आप ज्योतिष कर सकते हैं, पहली बात। Number 2, 9th lord, religious education, 9th lord का एक्सचेंज 8th house के साथ इन एनी फॉर्म, लॉर्ड्स का, नक्षत्रास का, राशियों का अगर कोई कॉम्बिनेशन बन रहा है तो भी आप एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं, कर सकते हैं। 9th Lord का 10th house के साथ कॉम्बिनेशन या इनका आपस में कोई इंटरचेंज या इनका कोई कनेक्शन अगर बनता हो तो भी आप एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी सीखने की बात कर रहा था, कौन ज्योतिष से पैसा कमा सकता है? नो डाउट, हमने जब ये कॉम्बिनेशन देखना है तो हमने 8th Lord, 9th Lord, 10th Lord का जो कॉम्बिनेशन बनाया है, या अभी हमने जो इसका सेट देखा है, इनका एक्सचेंज का, लॉर्ड के एक्सचेंज का, नक्षत्र के एक्सचेंज का, एक दूसरे को देखने का, इनका कनेक्शन सेकंड हाउस के साथ और आपके कुंडली के 11th house के साथ। Second house is a house of money, पैसा। 11th आपका लाभ, गेन्स, अगर इनके साथ कॉम्बिनेशन बन रहा है तो आप इसमें पैसा कमा सकते हैं। कई लोग सिर्फ रिसर्च बेस्ड सीखना चाहते हैं, सिर्फ सीखना चाहते हैं, प्रैक्टिस नहीं करना चाहते। उनका 8th Lord का कॉम्बिनेशन 5th house के साथ बनाता है। 5th house is a house of consultations. क्या आप कंसल्टेंट बन सकते हैं? 5th Lord का एक्सचेंज 8th के साथ, 5th Lord का एक्सचेंज 9th के साथ, 5th Lord का एक्सचेंज 10th के साथ अगर हो तो आप बिल्कुल प्रैक्टिशनर बन सकते हैं, एक अच्छे प्रैक्टिशनर बन सकते हैं। नो डाउट सेकंड लॉर्ड का भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा रोल है, क्योंकि अगर रेवेन्यू की बात करेंगे तो रेवेन्यू यहाँ से ही आएगा। सिर्फ रिसर्च की बात करेंगे तो 8th का कनेक्शन 8th, 9th के साथ, 10th के साथ, 5th के साथ अगर हो तो आप एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं। सफल ट्रू एस्ट्रोलॉजी, जिसको हम ऑनेस्ट एस्ट्रोलॉजी कहते हैं, वो एस्ट्रोलॉजी की मैं बात कर रहा हूँ। मैं उस एस्ट्रोलॉजी की बात नहीं कर रहा कि जो मर्जी जो मन में आया बोल दिया या कॉपी करके बोलना शुरू कर दिया। अब कौन से ग्रह हैं जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपको ज्योतिष सिखाने के लिए?
सबसे पहले केतु, जो अकल्ट साइंस के मालिक हैं, जो स्पिरिचुअलिटी के मालिक हैं, जो धार्मिकता के जो मालिक हैं, केतु मोक्ष का भी इसको प्लेनेट कहा गया है। सो ये भी अगर हैं आपकी कुंडली के अंदर एक्टिव हैं बहुत ज़्यादा, तो आप एस्ट्रोलॉजी सीख सकते हैं। ये जो केतु अधीन astrologer होते हैं, जिनका केतु बहुत अच्छा होता है कुंडली के अंदर, ये astrologer अगर बन जाते हैं तो ये लोग बहुत ऑनेस्ट एस्ट्रोलॉजी करते हैं, भक्ति के साथ करते हैं, रिलीजियसली करते हैं, बहुत अच्छी साधना करके हील करते हैं लोगों को। जुपिटर अच्छा हो कुंडली के अंदर, नो डाउट बड़ा अच्छा astrologer बनाता है। ये लोग भी जेन्युइनली खेलते हैं क्योंकि जुपिटर है बड़ी फेयर डील करता है। अगर आपकी कुंडली में जुपिटर बहुत अच्छी पोजीशन में है, उच्च के हैं, वेल प्लेस्ड हैं, अपने कारका भाव में भी बैठे हुए हैं, तो भी आप मानिए कि आप एक बहुत ऑनेस्ट और अच्छे astrologer बन सकते हैं और आपकी गाइडेंस जो है अगले को हील डेफिनेटली करेगी। केतु तो हीलर है ही है, गुरु भी हीलर है। जब आपको कोई मुसीबत आती है आप अपने गुरु को याद करते हैं, आपको अंदर से थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलता है। कईयों को बहुत ज़्यादा मिलता है, कईयों को थोड़ा मिलता है, लेकिन मिलता है, रिलैक्स करते हैं। तो जुपिटर बहुत फेयर डील करते हैं और जेन्युइनली ऐसे astrologer होते हैं, गुरु प्रधान astrologer और केतु प्रधान astrologer. केतु के नक्षत्र अगर आपकी कुंडली के अंदर बहुत ज़्यादा जुपिटर के साथ एक्सचेंज हो रखे हुए हो तो भी आप astrologer बन सकते हो। केतु के नक्षत्र कौन से कौन से हैं? अश्विनी, मघा और मूला। ये नक्षत्र अगर जुपिटर के साथ कहीं जुपिटर इनके नक्षत्र में बैठा हुआ है तो भी आप एक ऑनेस्ट अच्छे astrologer प्रैक्टिशनर बन सकते हैं। इसके अलावा shukra अगर कुंडली में बहुत अच्छा हो, ऐसे astrologer रेमेडीज बहुत इनकी काम करती हैं, बहुत दी हुई रेमेडीज इनकी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम करती हैं। और shukra अधीन जो अच्छा shukra हो कुंडली में, बहुत अच्छा shukra हो कुंडली के अंदर, तो ऐसे astrologer की जो उपाय होते हैं, ये कंसल्टेशन में सिर्फ उपाय बता दें तो भी बहुत अच्छी इनका प्रैक्टिस चलती है। लोग इनके पास बार बार आते हैं क्योंकि इनके पास हीलिंग टच होता है। shukra हमारे मेडिसिन को भी रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि आपके हाथ से दिया हुआ उपाय एज ए मेडिसिन अगले के लिए काम करता है और ये डेफिनेटली काम करता है, नो डाउट, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये काम नहीं करता। shukra अधीन, shukra प्रधान astrologer जो होते हैं, इनके उपाय बहुत अच्छे काम करते हैं। राहु अधीन astrologer जल्दबाजी में आपको देखेगा, जल्दबाजी में आपको बिना प्रेडिक्शन के, ये आपको बिना काउंसलिंग के आपको उपाय दे के बाहर भेजने की करेगा और सिमिलरली एक ही उपाय सबके ऊपर लिखते जाएगा, ऐसा उपाय कर लो, ऐसा उपाय कर लो। तकरीबन राहु प्रधान astrologer के जो उपाय होते हैं ये बहुत सेम टू सेम होते हैं और ये कॉपी कैट होते हैं, कॉपी करके कुछ भी चिपका देंगे आपको, कुछ भी। तो आपने अगर आपकी कुंडली में राहु बहुत अच्छा है तो मेरे हिसाब से आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, प्रैक्टिस करनी चाहिए, आपको सीखना है सीखिए, लेकिन थ्रू, क्योंकि रिसर्च के भी मालिक हैं। अगर आप रिसर्च में जाएंगे तो राहु आपको बहुत बुलंदियां देगा, लेकिन नेचर में शुमार हो जाता है कि इंसान जल्द से जल्द उपाय देके फ्री करने की कोशिश करता है। बुध अधीन वेरी इंटेलिजेंट एस्ट्रोलॉजर्स, बहुत अच्छे astrologer, ये बहुत अच्छे वक्ता भी होते हैं, बहुत अच्छी काउंसलिंग करते हैं, काउंसलिंग पार्ट इनका सबसे बेस्ट होता है, इनके रेमेडीज़ बहुत अच्छी होती हैं। सबसे बड़ी बात, कॉपी नहीं की होते, ये वैदिक को उठाते हैं, लाल बुक के, रेड बुक के, लाल किताब के जड़ को उठाएंगे। ये नहीं है कि कहीं से सुना और किसी को दे दिया। ऐसे एस्ट्रोलॉजी बहुत अच्छे लोग, बुध बहुत अच्छे वाले ऐसे लोग जो हो एस्ट्रोलॉजी करते हैं। तो इनको भी अगर एस्ट्रोलॉजी सीखने का हो तो ये ज़रूर सीखना। इनकी कुंडली में बुध अच्छा हो, जिनकी कुंडली में बुध अच्छा है वो बहुत अच्छे astrologer बन सकते हैं। सीधी सीधी शॉर्ट में अगर मैं बोलूँ तो। इसके अलावा अगर बात करूँ आपके मून की, मून अगर कुंडली में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो तो इमोशनल सपोर्ट देने वाले, अगर आप किसी को मिलने गए हो वो आपकी बात सुन के पहले खुद रो देगा, उसकी खुद की आंखों में आंसू आ जाएंगे। लेकिन ऐसे astrologer बहुत कम हैं जिनकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। ये जेन्युइनली कोशिश करते हैं कि अगले का काम ठीक हो जाए, अगले का हेल्प हो जाए, जिस पर्पज़ के लिए आया वो पर्पज़ सॉल्व हो जाए, वो कोशिश करते हैं। चंद्रमा अच्छा हो एस्ट्रोलॉजी कर सकते हैं, लेकिन इमोशंस को थोड़ा साइड पे रख के अगले की प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश में लगे रहें, साधना करें, हेल्प करें डेफिनेटली, क्योंकि चंद्र प्रधान कुंडली में भी astrologer बहुत अच्छे माने गए हैं। सो एक राहु के अधीन ही है जो थोड़ी सी जालसाजी करते हैं, कहीं का भी कहीं भी बोल दिया, कुछ भी बोल दिया, और कहीं का उपाय उठा के कहीं से पढ़ा और अपने चैनल पे जाके बोल दिया, या कुछ भी अपने आर्टिकल में लिख दिया, किसी की कॉपी, ये कॉपी कैट होते बेसिकली, किसी का भी उठा के कॉपी कैट करके कॉपी करके उसको आगे चिपका दिया। ये राहु प्रधान कुंडली में हो तो ऐसे एस्ट्रोलॉजी ये लोग करते हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु अच्छा है तो मैं फिर कहूँगा रिसर्च बेस्ड astrologer बनिए, क्योंकि राहु रिसर्च का भी कारका है। तो जितने मैंने प्लेनेट अभी बताए हैं ये वाले अगर कॉम्बिनेशन है और ये अगर कुंडली में आपके अच्छे हैं तो आप एक जिस तरह का मैंने एस्ट्रोलॉजी बताई है ये लोग ऐसी एस्ट्रोलॉजी कर सकते हैं और इनको एस्ट्रोलॉजी करनी चाहिए भी। बात करूं नाइन्थ लॉर्ड की, मैंने बात की थी, नाइन्थ आपका भाग्य स्थान है। 12वें घर के साथ भी अगर कॉम्बिनेशन हो तो भी आप बहुत अच्छे astrologer बन सकते हैं। नाइन्थ भाग्य का स्थान, 12वां जो घर है ये कहीं ना कहीं सेल्फलेस एक्ट का भी है, आश्रम्स का है, हेल्प का है, ये एनजीओज का है, और ये मतलब कि बिना किसी मतलब के सेल्फलेस एस्ट्रोलॉजी करते हैं। ऐसे लोग पैसे नहीं लेते, बिना पैसे के काम करते हैं और मर्जी से काम करेंगे, मूड से काम करेंगे। सो ये कॉम्बिनेशन है, भाग्य स्थान का कॉम्बिनेशन अगर बन जाए 12वें घर के साथ तो भी अच्छे astrologer आप बन सकते हैं, बहुत अच्छे astrologer बन सकते हैं। लेकिन एक चीज़ एंड में मैं ज़रूर कहूँगा, जब भी आप एस्ट्रोलॉजी सीखें एक अपनी फीस ज़रूर निर्धारित करें। क्यों? क्योंकि बिना फीस के अगर आप काम करेंगे, जिसकी साधना करके आप एस्ट्रोलॉजी कर रहे हैं वो लोग अगर बिना पैसे के काम करेंगे तो वो लोग, उनके लिए एस्ट्रोलॉजी भारी पड़ जाती है। सो नॉमिनल सी फीस, एक जेन्युइन फीस ज़रूर रखी जाए तो आप कंसल्टेंट बन सकते हैं, अच्छे कंसल्टेंट बन सकते हैं। और लंबी रेस के घोड़े ऐसे होते हैं, ऐसे astrologer बहुत दूर तक अपनी ज़िंदगी के एंड तक एस्ट्रोलॉजी करते जाते हैं। बैकफायर किनको करेगा? बैकफायर एस्ट्रोलॉजी किसको करेगी?
एस्ट्रोलॉजी बैकफायर उनको करेगी जो Jyotish के नाम पे सामान बेचते हैं, उनको बैकफायर कर जाती है, या बिना मतलब के सामान बेच देंगे, क्योंकि उनका पर्सनल अगर मीन होगा, वो अगर एस्ट्रोलॉजी करेंगे और इस तरह से यूज़ करेंगे, उनको उनके दिए हुए रेमेडीज बैकफायर करेंगी। साधना कोई नहीं होती, कोई मेडिटेशन नहीं होती, कोई भी पीछे उसके जो है किसी तरह का भी मेहनत नहीं होती, लेकिन सिर्फ सच झूठ बोलना जानते हैं। सामना अगले इंसान की पॉकेट में क्या है, ध्यान उस तरफ होता है, और ऐसे लोगों की प्रेडिक्शंस नहीं होती, ये प्रेडिक्शंस नहीं कर पाते, लेकिन ये सामान बेचने में बड़ा बहुत हुनर रखते हैं। ऐसे लोग, इनको एस्ट्रोलॉजी कहीं ना कहीं बैकफायर कर जाती है, इनके दिए हुए रेमेडीज बैकफायर करेंगे। अपने मतलब के लिए अगर आप अगले इंसान का नाजायज़ फ़ायदा जो उठाता है उसको बैकफायर करेंगे ही करेंगे। ये मैं नहीं कह रहा, कर्म विपाक संहिता में ये चीज़ क्लियर मेंशन है, लॉर्ड शिवा का आर्टिकल है, उसके अंदर क्लियरली मेंशन है, जो अपने मीन्स की वजह से, अपने मतलब की वजह से कोई सामान बेच रहा है, आपको कुछ जिसकी ज़रूरत नहीं है वो भी अगर आपको कोई बेच रहा है या आप किसी को दे रहे हैं, ये लोग, ऐसे लोगों को एस्ट्रोलॉजी के दिए हुए रेमेडीज बैकफायर कर जाती हैं। सोच समझ के ये बहुत पवित्र साइंस है और उतनी ही सफल भी है और टेंशन वाली भी है। टेंशन किसको? जो ये काम करेंगे। सो एस्ट्रोलॉजी कीजिए, ऑनेस्टली कीजिए, कॉम्बिनेशन देखिए अपनी कुंडली के अंदर जो मैंने बताए हैं वो कॉम्बिनेशन अगर आपकी कुंडली में है, डेफिनेटली आप एक बहुत अच्छे astrologer बन सकते हैं। ये था मेरा कि एक छोटा सा आपको मैसेज कि आप कौन कौन एस्ट्रोलॉजी कर सकता है। क्लासेस जब स्टार्ट होंगी यूट्यूब के ऊपर प्रॉपर अनाउंस कर दिया जाएगा और आपको जब जब आपका जो जैसे जैसे आपको इन्फॉर्मेशन मिले आप अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं। लिमिटेड एनरोलमेंट होगा, ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन अभी इसकी जो डेट्स हैं वो अनाउंस होनी है, कोर्स का स्केड्यूल जो रहेगा वो अनाउंस होगा, कैसे ये कोर्स चलेगा वो अनाउंस होगा, बट उसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।